हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप bank nifty पे नजर डालेंगे, कल मैंने आपको बताई थी कि मार्केट ने एक रेंज बना ली है अपने लास्ट टाइम में, और मैंने आपको ये सजेशन दिया था अगर मार्केट इसी रेंज के अंदर रहा तो आपको ट्रेडिंग नहीं करनी है, क्योंकि यहाँ पे ज्यादा पॉइंटों का मोमेंटम है ही नहीं। नीचे आप देखेंगे 42,400 के जोन में आपको सपोर्ट दिखाई दे रहा है, ऊपर आप देखेंगे 42,600 के जोन में आपको सपोर्ट दिखाई दे रहा है। 200 पॉइंटों में कितना ही मूव कर लोगे आप। हालांकि जो फ्यूचर करते होंगे उन्हें मतलब बेनिफिट रहता है, इजीली अच्छे खासे पॉइंट भी बन जाते हैं अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी के साथ कर रहे हो, अच्छा खासा प्रॉफिट भी हो जाता है। लेकिन ऑप्शन में इतना मोमेंटम नहीं आ पाता, और खासकर एक्सपायरी का दिन हो उस समय तो बहुत तेजी के साथ आपके प्रीमियम डिक्रीज होता है। तो इसलिए मैंने सलाह दी थी कि मार्केट अगर इसी रेंज में रहा तो ट्रेडिंग को अवॉइड मत करना, निफ्टी फिफ्टी में चले जाना, या और भी है निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज है, काफ़ी और चीज़ें हैं जहाँ पे ट्रेडिंग करने की है। तो यहाँ पे आप देखेंगे आज के दिन हमें इसी जोन में आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस देखने को मिली। क्लियर है। दूसरा, इन चीजों को ट्रेड करने का भी एक तरीका होता है। इस पे अगर आप डिटेल में वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा कि आप मतलब किस तरीके से ऐसे सिचुएशन को डील कर सकते हैं या प्रॉफिट बना सकते हैं, इन चीजों को वहां पे डिस्कशन कर लेंगे। तो ये रेंज हमारे सामने फिर से आ गई और साथ ही साथ हमारा यहाँ पे एक पैटर्न भी बन रहा है। मैंने आपको चार पैटर्न बताए हुए हैं, तो यहाँ पे पैरेलल वाला पैटर्न आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो हमें इंतजार करना है या तो इसका ब्रेकआउट मिल जाए या फिर इसका ब्रेकडाउन मिल जाए, क्योंकि अगर ब्रेकआउट मिल गया तो बाइंग अपॉर्चुनिटी, ब्रेकडाउन मिल गया सेलिंग अपॉर्चुनिटी। दूसरा, हम यहाँ पे एक बात और नोटिस कर रहे हैं, जब bank nifty में एक नया हाई लगा फिर से मार्केट नीचे आ गया, फिर से एक आज भी एक नया हाई मार्केट ने बनाया और फिर नीचे आ गया। ये सिचुएशन भी देख रहे हैं। दूसरा, एक रेंज भी देख रहे हैं। तीसरा, अगर आप वन डे के टाइम फ्रेम पे जाएंगे, हालांकि हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि आपको गैप अप पे क्या किस तरीके से आपकी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, गैप डाउन पे किस तरीके की स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, पॉजिटिव मोमेंटम में किस तरह की स्ट्रेटेजी होनी चाहिए या नेगेटिव मोमेंटम में किस तरह की स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, सारी चीजों को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक होमवर्क दे दूं। अगर आप वन डे के टाइम फ्रेम पे जाएंगे, एक तो लास्ट वाली कैंडल को देखो, ये हमें दो चीजों के बारे में बता रही है। पहली चीज जो आपको बता रही है, आपको यहाँ पे सेलिंग प्रेशर दिखाई दे रहा है। यहाँ पे साफ-साफ आप देख सकते हैं मार्केट ऊपर गया और सेलर्स हावी होते हुए दिखाई दिए और कैंडल की इस तरीके से क्लोजिंग दे रही है। दूसरी जो हमें यहाँ पे पता चल रहा है, आपको यहाँ पे एक कैंडलस्टिक पैटर्न दिखाई दे रहा है, और ये कौन सा कैंडलस्टिक पैटर्न है इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप जाइए Website पे और आपको पढ़ना है ग्रेवस्टोन डोजी कैंडलस्टिक पैटर्न।
यहाँ पे देखो कुछ इस तरह का नहीं दिखाई दे रहा कि आपको एक अप ट्रेंड अप ट्रेंड के टॉप पे आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है। ये कहाँ पे मिलेगा आप? कैटेगरीज में जैसे ही आप जाएंगे यहाँ पे कैंडलस्टिक पैटर्न्स पे क्लिक करना है और एपिसोड नंबर टू पे जाना है। एंट्री पता लगेगी आपको, एंट्री कैसे लेनी है, स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है वो पता चलेगा आपको, टारगेट क्या होना चाहिए वो भी पता लगेगा आपको। इतना काम आपका होमवर्क रहेगा। वापस आते हैं हम वहीं पे। अब यहाँ पे कुछ चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। पहला जो हम डिस्कशन करेंगे, अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है, किस जोन में मिलती है? मान लो ऊपर की तरफ हमारा ये एक रेजिस्टेंस है, मान लो नहीं ये रेजिस्टेंस ही है क्योंकि एक रेंज हमें यहाँ पे दिखाई दे रही है। पहला जो हम डिस्कशन करेंगे, अगर मार्केट इसी रेंज में रहा तब भी आप ट्रेडिंग नहीं करेंगे, मार्केट से दूर रहेंगे क्योंकि आपके प्रीमियम की वैल्यू डिक्रीज होती रहेगी और आप ज्यादा प्रॉफिट नहीं बना पाएंगे या फिर आपको लॉसेस का सामना करना पड़ेगा। अगर गैप अप ओपनिंग की बात करें, ऊपर रेजिस्टेंस का है 42,600, नीचे सपोर्ट का है 42,400, ये जोन का सपोर्ट है। अगर 42,600 के जोन में आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है तो आपके लिए यहां से एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो सकती है अगर मार्केट ने यहां पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया। फिर से समझो, अगर इस जोन में आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिल सकती है तो अगर मार्केट ने यहां पे आपको सेलिंग प्रेशर दिखाया तो आपको यहां से एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है क्योंकि एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है हमारे लिए। दो दिन से मार्केट इसकी रेस्पेक्ट करता हुआ चल रहा है। लेकिन अगर गैप अप ओपन इस जोन में हुआ और मार्केट ने पॉजिटिव मोमेंटम दे दिया, उस सिचुएशन पे रेजिस्टेंस न रह के आपके लिए एक मजबूत सपोर्ट बन जाएगा क्योंकि हम जानते हैं जब भी रेजिस्टेंस जोन है उसका ब्रेकआउट मिलता है तो एक सपोर्ट की तरह एक्ट करता है। इस सिचुएशन पे आप देखेंगे प्राइस एक्शन क्या बन रहा है। अगर आपको यहाँ पे कोई बुलिश इंडिकेशन दिखाई देता है तो डेफिनेटली आपको एक बड़ी बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी, मार्केट एक अच्छा खासा पॉजिटिव मोमेंटम आपको देगा। लेकिन अगर कोई ऐसा साइन नहीं दिखाई दे रहा, कोई भी मतलब कैंडलस्टिक पैटर्न दिखाई दे सकता है या फिर चार्ट पैटर्न दिखाई दे सकता है या फिर हैवी वॉल्यूम के साथ आपको कैंडल्स दिखाई दे सकती हैं, अगर ये सिचुएशन बनी तभी आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे देखने को मिलेगी, नहीं तो मार्केट कहीं ना कहीं आपको वापस ही आता हुआ दिखाई देगा। और इस सिचुएशन पे 42,400 आपके लिए क्या बन जाएगा, सपोर्ट बन जाएगा। क्लियर है? अब यहां पे एक और डिस्कशन कर लेते हैं। अगर मार्केट ने गैप डाउन ओपनिंग दे दी, इसे ध्यान से समझ लो। अब अगर आप यहां पे नोटिस करेंगे जो सपोर्ट कहां बन रहा है हमारा 42,400, और मैं क्या बात कर रहा हूं, गैप डाउन ओपनिंग की बात कर रहा हूं। अगर आप ध्यान देंगे जो ये हमारा सपोर्ट जोन है, मार्केट इसी में बैठा हुआ है।
अगर गैप डाउन ओपनिंग देगी तो एक तो 17 के डे लो का ब्रेकडाउन मिल जाएगा आपके लिए, यहाँ पे डे लो के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी काम करेगी। साथ ही साथ आपको यहाँ पे जो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन बन रहा है 42,400 का, इसका भी ब्रेकडाउन मिल जाएगा, तो आपको एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे क्रिएट होती हुई नजर आएगी और ये तुरंत ही आपके लिए एक रेजिस्टेंस जोन बन जाएगा। क्लियर है? अब यहाँ पे सेलिंग पोजीशन हमें कब बनानी है? अगर 42,300 के around market gap down opening दे देता है तो गलती से भी सेलिंग पोजीशन मत बनाना, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह एक्ट कर सकता है। रीजन, रीजन इसके पीछे बहुत बड़ा है। एक तो 16 को ही मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट लेके आपको एक मोमेंटम दिया है, उससे पहले ये लेवल आपके लिए एक मजबूत रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर चुका है, तो हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा। अगर इसका ब्रेकडाउन मिल गया तो आपको सेलिंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे देखने को मिलेगी। मार्केट 15 के डे लो को अप्रोच करने की कोशिश करेगा। तो अभी तक हमने क्या डिस्कस किया, एक तो गैप अप ओपनिंग हमने डिस्कस किया, एक गैप डाउन ओपनिंग डिस्कस किया। अब यहाँ पे ये भी डिस्कस कर लेते हैं, अगर पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया किस तरीके से हमें एक्ट करना है या फिर नेगेटिव मोमेंटम दिखाया तब हमारी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, उसे भी डिस्कस कर लेते हैं। अब ये लेवल मैं बार बार ड्रॉ कर रहा हूं क्योंकि मैं चाहता हूं ये आपके माइंड में फीड हो जाने चाहिए। जब भी आप मार्केट में कल ट्रेडिंग करने बैठे तुरंत ही आपको ये लेवल सीधे समझ में आए। एक 42,600, एक है 42,400। अब हम बात करते हैं अगर पॉजिटिव मोमेंटम दिखाए तो उस सिचुएशन पे आप किसकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। अब हमें पता है 42,400 वाले जोन में मार्केट बैठा हुआ है। अगर पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया तो हमें बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी सीधे सीधे, और टारगेट होगा पहला 42,600 क्योंकि एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। अब हम यहां पे देखेंगे मार्केट किस तरीके से मोमेंटम करता है। रूल ये कहता है आपको इस जोन में प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, भले इस आपको इसका ब्रेकआउट मिल जाए, आप दोबारा से एंट्री ले लो। लेकिन यहाँ पे एक चीज और है जो कि मैं आपको आगे बताऊंगा, क्योंकि मैंने आपको ये भी कहा है कि जब तक मार्केट आपको इस जोन में दिखाई दे आपको ट्रेडिंग नहीं करनी है, ये भी मैंने आपको समझाया है। तो फिर मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं कि अगर पॉजिटिव मोमेंटम आए तो बाई कर लेना और 42,600 आपके लिए क्या रहेगा, रेजिस्टेंस जोन। ये उनके लिए है जिन्हें एक्सपीरियंस हो चुका है, जो मार्केट के मोमेंटम को समझ चुके हैं या रिस्क लेना जानते हैं। क्योंकि जो बिगनर्स हैं उन्हें मैं कहूंगा कि इस जोन के बीच ट्रेडिंग गलती से भी मत करना, ठीक है ना, क्योंकि आपको आइडिया नहीं रहेगा कहां पे एवरेजिंग करनी है, कहां पे निकलना है, कहां पे स्टॉप लॉस लगाना है, इन सारी चीजों का आपको काफी हद तक आइडिया नहीं होगा। जिन्हें यहाँ पे बाइंग करनी है उन्हें काफी एक्सपीरियंस है, मतलब उन्होंने लॉसेस भी देखे हैं, प्रॉफिट भी देखे हैं, वे मनी मैनेजमेंट के बारे में भी जानते हैं, वे रिस्क मैनेजमेंट के बारे में भी जानते हैं। अगर यहां से ब्रेकआउट मिलता है तो आपको फिर से एंट्री मिलेगी, क्लियर है। वहीं पे बात करें अगर मार्केट ने आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाया, तो यहाँ पे थ्योरी सेम रहेगी। अगर नेगेटिव मोमेंटम दिखाए तो मार्केट को 42,400 का ब्रेकडाउन देना पड़ेगा। ब्रेकडाउन देगा तो एक तो सपोर्ट लेवल का ब्रेकडाउन मिल जाएगा, साथ ही साथ 17 का जो डे लो है इसका भी ब्रेकडाउन मिल जाएगा। यहाँ पे डे लो के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी भी काम करेगी। फिर मार्केट सीधा अप्रोच करने की कोशिश करेगा, पहले तो आप 16 के ही डे लो को अप्रोच करने की कोशिश करेगा, अगर इसका भी ब्रेकडाउन दे दिया तो आप यहाँ से भी कुछ क्वांटिटी ऐड करके चल सकते हैं और फिर 15 के डे लो तक मार्केट अप्रोच करने की कोशिश करेगा। अगर इसका भी ब्रेकडाउन आया तो आप 14 के डे लो तक देख सकते हैं मार्केट अप्रोच करने की कोशिश करेगा। तो यहाँ पे हमने चार पहलुओं को कवर करने की कोशिश की, चार नहीं पांच पहलुओं को। एक तो हमने साइडवेज मोमेंटम समझा है, अगर साइडवेज रहा तो आपको ट्रेडिंग करनी है कि नहीं ये समझाया है। गैप अप ओपनिंग होती है तब आपकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए वो हमने समझाया है। गैप डाउन ओपनिंग होती है तब आपकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए वो हमने समझाया है। अगर पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया फ्लैट ओपन होके तब क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए वो हमने समझाया। अगर नेगेटिव मोमेंटम दिखाया उस समय हमारी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, ये सारी चीजें हमने यहाँ पे समझी है। यहां तक आपको आइडिया हो गया हमने क्या क्या डिस्कस किया है, सारी चीजें क्लियर हैं। आगे बढ़ते हैं। देखो ये चीजें समझ में नहीं आई, सबसे ज्यादा जरूरी थी, तो वीडियो को एक बार फिर देख लेना, क्लियर है। अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूं प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग हमें कहां पे सपोर्ट बनता हुआ दिखाई दे रहा है, कहां पे हमें रेजिस्टेंस बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर आपको गैप अप ओपनिंग मिली या फिर फ्लैट ओपन होकर मार्केट ने आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया, दोनों ही सिचुएशन पे जो हमें रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 42,600 के जोन में नजर आ रहा है। अब इस लेवल को एक्सप्लेन करने की जरूरत तो है नहीं, क्योंकि वीडियो की शुरुआत ही हमने यहां से की है, एक 42,400 से और एक 42,600 से, दोनों लेवल को हम जानते हैं। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है तो यहां पे समझो, एक तो आपको bank nifty में नया हाई देखने को मिलेगा, पहली चीज आपकी क्लियर होनी चाहिए। दूसरी चीज, आपको 17 के डे हाई का भी ब्रेकआउट मिलेगा, 16 के डे हाई का भी ब्रेकआउट मिलेगा, क्योंकि दोनों का डे हाई इसी जोन में आपको दिखाई दे रहा है। तो आपके लिए यहाँ पे डे हाई के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटेजी भी काम करती हुई नजर आएगी। उस सिचुएशन में मार्केट मोमेंटम कर सकता है 43,000 तक, क्लियर है। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो सकता है आपके लिए 42,800, ठीक है। अगर वॉल्यूम कम रहा तो 42,800, लेकिन अगर वॉल्यूम अच्छा खासा आ गया तो मार्केट इजीली आपको 43,000 तक जाता हुआ दिख जाएगा। यहां तक चीजें क्लियर है। वहीं पे अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती है या फिर फ्लैट ओपन होके मार्केट आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, दोनों ही सिचुएशन पे जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है ये 42,300 पे आपको यहाँ पे सपोर्ट दिखाई दे रहा है। यहां तक चीजें क्लियर है, 42,300। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है फिर आप देखेंगे यहाँ पे 42,000 पे आपको अगला सपोर्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा है, 42,000 पे। यहां तक भी चीजें क्लियर है।
मैंने क्या समझा है, एक तो रहेगा 42,300, क्योंकि यहाँ पे हमें एक तो 16 को सपोर्ट देखने को मिला था और उससे पहले आप देख सकते हैं एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के रूप में काम करा है। रेजिस्टेंस था, ब्रेकआउट मिल गया तो सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा। अगर इसका ब्रेकडाउन आया तो 42,000 पे आपका अगला सपोर्ट लेवल यहाँ पे बनने वाला है। यहाँ तक चीजें क्लियर है जो मैंने आपको समझाई। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हमने प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग सपोर्ट और रेजिस्टेंस का डिस्कशन कर लिया। अब समझते हैं नो ट्रेडिंग जोन को। यहाँ पे आपको दो रेड लाइन दिखाई दे रही है। ऊपर लेवल लाइन की बात करेंगे 42,621 जो कि 17 का डे हाई है। नीचे लेवल लाइन की बात करेंगे 42,371 जो कि 17 का ही डे लो भी है। जब तक मार्केट आपको इस जोन में दिखाई देगा आपको मार्केट में कोई भी पोजीशन नहीं बनानी चाहिए। क्लियर है? क्योंकि यहाँ पे मार्केट इस रेंज को दो दिन से फॉलो करता हुआ चल रहा है। अगर यही रेंज बनी रही तो मार्केट साइडवेज मोमेंटम देगा, आपके प्रीमियम की वैल्यू डिक्रीज होती रहेगी और आप ज्यादा प्रॉफिट भी नहीं बना पाने के। क्लियर है? अगर मिलता है आपको इसका ब्रेकआउट, प्राइस ऊपर सस्टेन करता है तो आपको मिल सकती है बाइंग अपॉर्चुनिटीज। वहीं पे अगर मिलता है आपको इसका ब्रेकडाउन, प्राइस नीचे सस्टेन करता है तो आपको मिल सकती है सेलिंग अपॉर्चुनिटीज। अब ऊपर की तरफ क्या लेवल रहेंगे, नीचे की तरफ क्या लेवल रहेंगे, एक बार पिवट पॉइंट पे भी डाल लेते हैं नजर। पिवट पॉइंट हमें क्या बता रहा है, आप देखेंगे अगर bank nifty में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला, इस सिचुएशन पे जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 42,601 पे हमें पहला रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है, दूसरा रेजिस्टेंस हमें 42,675 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है, जो हमें तीसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 42,797 पे आपको तीसरा रेजिस्टेंस यहाँ पे दिखाई दे रहा है। वहीं बात करें bank nifty में अगर आपको देखने को मिल गया नेगेटिव मोमेंटम, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 42,359 पे नजर आ रहा है। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है फिर जो हमें अगला सपोर्ट नजर आ रहा है वो 42,286 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है, जो हमें तीसरा सपोर्ट नजर आ रहा है, तीसरा सपोर्ट बताने से पहले मैं आपको बता दूं आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जी यहाँ पे हमें तीसरा सपोर्ट नजर आ रहा है 42,166 पे दिखाई दे रहा है। अब एक नजर हम ऑप्शन चेन पे भी डाल लेते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे जो एक्सपायरी हमने सिलेक्ट कर रखी है 24 नवंबर की एक्सपायरी सिलेक्ट कर रखी है। कॉल की साइड हम देखेंगे रेजिस्टेंस को, पुट की साइड हम देखने वाले सपोर्ट को। रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे 43,000 पे आपको एक रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, जहां पे आपको 17.8 लाख का आपको यहाँ पे रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। उससे पहले 42,600 पे आपको एक रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, जहां पे आपको 7 लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा है।
वहीं बात करें सपोर्ट की तो 42,400 पे एक सपोर्ट नजर आ रहा है, जहां पे आप देखेंगे 7.2 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है फिर आप देंगे 42,000 पे, जहां पे आपको 17.8 लाख का यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। दोस्तों आपको आपका होमवर्क याद होगा, आपको ग्रेविस्टोन डोजी कैंडलस्टिक पैटर्न के बारे में जाके पढ़ना है। Website का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, कैटेगरीज में जाएंगे, कैंडलस्टिक पैटर्न पे क्लिक करेंगे, एपिसोड नंबर 2 पे जाएंगे और यहाँ पे एंट्री समझेंगे, स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है वो समझेंगे, टारगेट क्या होना चाहिए वो समझेंगे। फिलहाल जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.